यह आपने गेस पाईप के बाड़े में जरूर्श से सुनाऊगा that the gas pipe जमीन के अंदर हुआज और भारत में बिच्छाया जा रहा लेकिन gas pipe को किस तरह से जमीन के अंदर बिच्छाया जाता है क्या आपको पता है यह आपने पहले कभी देखा है का चुका हूँ जमीन के अंदर जारा है। उनका नाम मुहम्मद कैप है और ये हमें अभी बताएंगे जमीन के अंदर सुराख कैसे किया जाता है और गैस पाइप को जमीर के अंदर किस तरह से बिचाया जाता है। जली बिना time गबाइए हम इस चीज को देखते हैं और जानते हैं। यहां आप देख सकते हैं, एक बैक्ती भारी भरकंब मसीन से एक मोटे रौड को जमीन के अंदर गला रहा है यानि कि जमीन के अंदर सुराख कर रहा है ये मसीन अभी जमीन के उपरी सता से नीची 14 फीट की गहराई होते हुए 800 मीटर दूर तक सुराख कर रहा है सुराख करते समय इस मसीन के दौरा रौड के अंदर पाउनी और खास किस्म के राजस्थानी मिट्टी को पाइप के अंदर डाला जाता है जिससे की सुराग के अंदर उपड़ी सता पर एक मजबूत परत बन जाता है इससे सुराग के अंदर मिट्टी भरकने का चांस कम हो जाता है ये हनुमान जी के गदा जैसे दिखने वाले रीमर है ये मसीन जितना बड़ा सुराग करेगा उतने ही बड़े रीमर को इस रौड के उपर लगाया जाएगा यहां आप देख सकते हैं बहुत ही लंबा और बहुत ही मोटा ये गैस पाइप है इसी गैस पाइप को इस सुराग के अंदर खीचा जाएगा सवसे अंत में रीमर को सुराग से खीचने के बाद गैस पाइप को सुराग के अंदर खीचा जाता है इस मसीन का काम है सुराग करने के साथ साथ रौड को जोड़ना और अलग करना तो इस तरह से गैस पाइप को जमीन के अंदर बिचाया जाता है उमीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको काफी जादा पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कर देजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर देजिए करता हूँ कि ये वीडियो को काफी जादा पसंद आई होगी फ्राफट से वीडियो को लाइक कर देजिए चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देजिए मैं मिलता हूँ किसी नए बुरे में नए टॉपिक के साथ तब तक के लिए जाहिंज जाए भाड़ा जादा बॉपिक क्युक्ती द्झाविक कर देंड़ हूँ